हेलो दोस्तों, Raj Halwai recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, आज हम Raj Halwai Recipe में लेके आए हैं छोटे Rasgulle. छोटे Rasgulle आज हम बनाना सिखाएंगे। इसको Rasbhari भी कहते हैं कहीं कहीं पे। तो ये Rasbhari है। तो Rasbhari हम कैसे बनाएंगे? तो हमने ये दूध पंद्रह किलो उबाल कर परात में पानी रखकर हमने ठंडा कर लिया है। ठंडा उतना होता है जितना कोसा गर्म रहता है, जितना हमारा हाथ सह जाए उतना हम ठंडा करते हैं और फाड़ने के लिए उतना ही गर्म तैयार करते हैं जितना हमारा हाथ सह जाए। और ये डोंगे में दो किलो हमने पानी रख लिया है, उसमें हमने पचास ग्राम अपना पनीर मसाला डाल दिया है। तो उसमें हमने मिला के और दूध में डालना स्टार्ट कर दिया है। दूध में हम थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और हिलाते रहेंगे। दूध में मसाला कम ज़्यादा ना पड़ जाए, इसलिए हमने थोड़ा-थोड़ा डालना है और हिलाते रहना। तो हिलाते हिला जो हम हिलाएंगे तो हम पता दिखता है कि फटा कि नहीं फटा, तो उतना मसाला हम और डाल देते हैं। मसाला ज़्यादा डालने से पनीर खट्टा हो जाता है, इसमें दाना पड़ जाता है और Rasgulle हमारे सही नहीं बनते हैं। जिस जो फूलते हैं वो फुलावट उतनी नहीं होती है, जिसमें दाना पड़ जाए तो उसमें फुलावट कम हो जाती है। इसलिए हम बिल्कुल कम कम मसाला यूज डालते हैं। उसके बाद में ये देखो पनीर हमारा फट चुका है। उसके बाद में हम इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं, दस पंद्रह मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे। अब ये देख पंद्रह मिनट के बाद ये बिल्कुल हरा हरा हो जाता है और ये पनीर जो हाथ में लेकर निचोड़ देते हैं तो ये बिल्कुल पानी हमारा निचोड़ जाता है। ये इस तरह हमारा पानी निचुड़ जाता है, हाथ में ही पता लगता है कि हमारा पानी निकल जाएगा। उसके बाद हम टोकरे में मलमल लगा लेते हैं और पानी जो हम पनीर है हमारा इसमें छान लेते हैं। अपना सारा पनीर टोकरे में मलमल लगा के डाल लेते हैं। तो ये हमने जो है पनीर डाल दिया है। दूसरा उल्टा टोकरा करके भी हमने ऐसा ऐसे निचोड़ लिया है। उसके बाद में हम ये थोड़ा सा ये खूंटी है हमारी टूटी जो है घर में दुकान में लगी हुई टूटी जिससे पानी निकलता है, उस पर हम टांग देते हैं। और उसके बाद में हाथ से उठा उठा के इस तरह हम हाथ से उठा के और हम इसको पानी इसका निकाल लेते हैं। तो इस तरह हम पानी निचोड़ लेते हैं अच्छी तरह, पानी ना रह जाए इसमें। उसके बाद में ये इसको हम मैश करेंगे तो बिल्कुल हमारा पानी नहीं है इसमें। छेना जितना तैयार हुआ, लगभग ये तीन किलो तक छेना है, ये तैयार हुआ है। इसको हम बिल्कुल मैश कर देंगे। इसमें पानी वगैरह बिल्कुल हमने निचोड़ लिया है। इस चीज़ ये सारा निचोड़ उचोड़ के और हम इसमें थोड़ा सा मैश करते वक्त हम थोड़ा सा डालडा घी डाल लेंगे, जिससे हमारा जो पनीर है बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है, बिल्कुल बढ़िया आता है। जो हम Rasgulle बनाते हैं फुलावट भी बढ़िया होता है, उसमें जाली भी बढ़िया पड़ जाती है, माने पक भी जल्दी जाते हैं, इसलिए हम घी डालते हैं, डालडा घी इसलिए डालते हैं। उसके बाद में ये हमने मैश करके ये ट्रे में रख दिया है। ट्रे हमारा स्टील का है, इसमें हम रख के और हम फ्रिज में रख देंगे थोड़ी देर के लिए, जिससे हमारा ये पनीर ठंडा हो जाने के बाद ही मसाला लगाते हैं।
तो ये हमने ये ट्रे में रख दिया है। अब इसको हम फ्रिज में रखेंगे। ये इस तरह हम ट्रे में सारा रख लेंगे। उसके बाद में हम इसको फ्रिज में रख के आएँगे। तो फ्रिज में हमने रख दिया है। उसके बाद में ये फिर दोबारा हम ले आए हैं ट्रे अपना। फिर ठंडा हो चुका है। अब इसको पलट दिए हैं ट्रे में। अब मसाला लगाना स्टार्ट करेंगे। उसके पहले ही हम चाशनी बना लेते हैं। तो हम उससे पहले चाशनी बना लेते हैं। तो चाशनी में हमने 10 किलो पानी डाला है और 20 किलो हमने चीनी डाला है। ये 20 किलो हमारा शुगर हमने अंदाज़ा ही से डाला है, क्योंकि हमारा 20 किलो 10 किलो पानी है और 20 किलो चीनी हम आधा पानी आधा पानी शुगर के आधा पानी डालते हैं। मतलब हमने 20 किलो अगर शुगर ऐड किया है तो हमने 10 किलो पानी डाला है। पानी मतलब इससे चाशनी हमारी तुरंत कंप्लीट हो जाती है। आधा पानी डालने से, शुगर का हाफ पानी डालने से ये शुगर जो हमारी चाशनी है बिल्कुल तुरंत कंप्लीट, उबाला आया कि हमारी चाशनी कंप्लीट हो जाती है। रसगुल्ले गुलाब जामुन वाली, रसगुल्ले बनाए चाहे गुलाब जामुन बनाए, इस दोनों की चाशनी एक ही जैसी होती है। बस इसमें थोड़ा सा हाइड्रो लगता है, रसगुल्ले वाले में सफाई ज़्यादा करनी पड़ती है और गुलाब जामुन वाले तो थोड़ा कम करनी पड़ती है। तो ये रसगुल्ले में जो चाशनी हमारी बन चुकी है, इसमें हम थोड़ा हाइड्रो लगा देंगे। इस तरह हम थोड़ा हाइड्रो लगा देंगे और ये हमारी चाशनी बिल्कुल साफ़ हो गई है। इस तरह हमारी चाशनी जो है बनकर कंप्लीट हो गई है। अब हम मसाला लगाएंगे अपने पनीर में। ये हमारा पनीर है जो में मसाला लगाएंगे। तो इसमें हमने केवल जो तीन किलो पनीर हमारा है, ये हमारा तीन किलो पनीर है। ये तीन किलो पनीर में हमने ये मीठा सोडा जो है ये अंदाज़ा से हम लगा रहे हैं चमचे से। ये डेढ़ ग्राम मीठा सोडा होगा। एक ग्राम लगता है हमारा जो है दो किलो पनीर में। तो दो किलो पनीर में एक ग्राम और हमारा तीन किलो पनीर है, इसे डेढ़ ग्राम हमने मीठा सोडा लगाया है। और तीन चम्मच हमने बेकिंग पाउडर लगाना है। ये बेकिंग पाउडर है, हमने बेकिंग पाउडर लगाना है तीन चम्मच। एक चम्मच हमारा एक किलो पनीर में लगता है। तो हमने जो बेकिंग पाउडर लगाना है वो तीन किलो लगाना, तीन किलो के हिसाब से लगाना। तो तीन किलो के हिसाब से तीन चम्मच हमारा बेकिंग पाउडर हो गया। हमने ये तीन चम्मच बेकिंग पाउडर लगा दिया। अब इसको मैश कर लेंगे, पनीर में बिल्कुल मैश कर देंगे, बिल्कुल हम मिला देंगे मसाला। हम पानी नहीं लगाते पनीर में, क्योंकि पानी थोड़ा सा ज़्यादा पनीर में लगाना से कोई कोई पानी लगा के मसाला मिक्स करता है। हम बिल्कुल पाउडर बनाए हुए मसाला इसको हम वैसे मिला देते हैं पनीर में, बिल्कुल वैसे मिला देते हैं। तो ये हमारा जो है पनीर में मिक्स हो गया मसाला। उसके बाद में हम लगाएंगे इसमें जो वो होता है अरारोट या सूजी, तो ये अभी मैश कर लेते हैं। उसके बाद हम जो है अरारोट और सूजी लगाते हैं। तो ये हमारा ट्रे में तौल के रखा हुआ है। ये तीन सौ ग्राम अरारोट है और ये साठ ग्राम सूजी है हमारा।
ये साठ ग्राम हमारा सूजी है, तो हम बिल्कुल लगा दे रहे हैं इसको। ये इसमें हम डाल दे रहे हैं। तीन सौ ग्राम अरारोट हो गया और साठ ग्राम सूजी हो गया। हम एक किलो पनीर में बीस ग्राम सूजी लगाते हैं और एक किलो पनीर में हम सौ ग्राम अरारोट लगाते हैं। तो बिल्कुल हमारा ये जो है सारा मसाला जो है अरारोट और सूजी ये सब पड़ चुका है। अब इसको मैश कर देंगे और इसको मैश करके बिल्कुल बढ़िया बना लेंगे। अच्छी तरह मसाला मिला के हम बिल्कुल कंप्लीट कर लेंगे। तो ये हम बिल्कुल मिला रहे हैं मसाला, हमारा जो मसाला है वो मिल जाएगा। फिर हम आपको गोलियाँ बनाना सिखाएंगे। अभी हम पहले मिक्स कर ले रहे हैं। तो ये हमारा जो है सारा मसाला जो है मिक्स हो गया है पनीर में। अब हम आपको गोलियाँ बनाना सिखा देते हैं। गोलियाँ बनाना बताएंगे, आप भी अपने घर में बना सकते हो, लेकिन क्या ये हम ज़्यादा क्वांटिटी में घर वालों को समझ थोड़ा कम लगता है, इसलिए हम बिल्कुल सरल तरीके से बताते हैं कि हमने बिल्कुल तौल के सामान बताता हूँ तो आदमी घर में भी बना लेता है। तो हम बिल्कुल जो है तोल के सामान बताते हैं कि हमारा जो है नाप तोल से बिल्कुल हम सामान बताते हैं। घर में भी आदमी इस तरह का देख के घर में बता, ये हमारे दुकान का है इसलिए हम ज़्यादा क्वांटिटी बनाते हैं। तो ये हमने छोटे छोटे टोके तोड़ लिए हैं। ये हमने इस साइज़ का जो हमने छोटे रसगुल्ले या रसभरी कहते हैं इसको, इसको हम बनाने हैं। तो इस तरह हमने ये टोके तोड़ लिए हैं, एक साइज़ के तोड़ने हैं, बिल्कुल हम एक साइज़ के तोड़ते हैं। तो ये हमारे जो, जो है गोलियां इस तरह मैश करके जो हम दो दो गोलियां एक साथ बना देते हैं, इस तरह हमारी मैश करके और बढ़िया दो गोलियां हमने कंप्लीट कर दिया है। बिल्कुल हमारा ये दो गोली बनके तैयार हो गया। दूसरी गोली भी हम बना रहे हैं। इस तरह हम दो दो गोलियां हथेली पे रख के, हाथ पे रख के हम बना देते हैं। कोई कोई तो चार बना देता है, पांच बना देता है, और हम तो दो ही बनाते हैं। तो दो गोलियां हम बिल्कुल साफ़ सुथरी बना लेते हैं। साफ़ सुथरी हमारी जो है गोलियां हो गई। इस तरह हम सारी गोलियां बना लेंगे। अब हमने आपको गोलियां बनाना के सिखा दिया। अब हम इस तरह ये सारी गोलियां हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं। ये देखो हमारी जो जो है दो ढक्कन है हमारे छोटे छोटे पतीले का, ये भर चुकी हैं। ये हमारे तीन किलो पनीर का, तीन किलो पनीर का मसाला लगा के हमने जो है गोलियां बनाया है। अब ये हमारी गोलियां बिल्कुल कंप्लीट हो गई हैं, बनके तैयार हो गई हैं। अब हमने चाशनी को उबाला दे दिया है। हमारी भट्टी हाई फ्लेम पे चल रही है, चाशनी उबल रहा है। उसमें हमने ये रीठे का पानी हम भिगो के रखे रहते हैं। रीठे का पानी से झग तुरंत बन जाता है। इसमें झग बनाना होता है और झग से जो हमारे रसगुल्ले हैं नीचे चले जाते हैं, ऊपर कम झग से कवर हो जाता है रसगुल्ले। तो अब हमारा जो है चाशनी बिल्कुल तैयार है। झग बन के देख लो, वो जो कढ़ाई में झग पूरा बन चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे सारे रसगुल्ले, जिन्हें छोटे रस भरी वाले जो गोलियां बनाई है सारी हम डाल देंगे। इस तरह हम सारी गोलियां डाल देंगे और दूसरे ढक्कन की भी हम डाल देंगे। ये हमारे दूसरे ढक्कन वाली आ रही है, ये दूसरे ढक्कन वाली है, इसको भी हम डाल देंगे उसी में। ये हमारे तीन किलो पनीर की जो है गोलियां तीन किलो पनीर की जो गोलियाँ हैं, वो बिल्कुल बन के कंप्लीट हो गई हैं। तो इसको हम अब पकाना स्टार्ट करेंगे। तो ये हमारा जो है, जो चाशनी उबल रहा है, अब इसको धीरे धीरे ये झग जब क्या नाम है, ऊपर आएगा, इसका झग ऊपर आएगा धीरे धीरे तो ये कवर होते जाएँगे और फूला, फूलते भी जाएँगे, नाले कवर होते जाएँगे। तो ये हम बिल्कुल ये उबलता रहेगा और उसके बाद में ये रसगुल्ले फूलना स्टार्ट हो गए हैं। जो छोटे रसगुल्ले हैं वो बिल्कुल फूल फूलना स्टार्ट हो गए हैं। अब इसको अंदर ही अंदर ये फूलेंगे, उसके बाद में ये कवर भी हो जाएँगे। जो झग बन रहा है ऊपर से फेना जो होता है, ये रीठे की वजह से होता है। रीठा हम डाल देते हैं तो इसमें झग बन जाता है। रीठे तो और कई कामों में साफ़ करने में काम आता है, लेकिन हम इसमें रीठे डालते हैं केवल झग की वजह से। बहुत से लोग हैं, घर में बनाते हैं, वो रीठे वगैरह नहीं दिखाते हैं, वो अपना छोटा पान बर्तन होता है, उसमें कवर कर देते हैं। जो शीशे का जो ढक्कन होता है, उससे कवर कर देते हैं Nonstick Pan में, उससे कवर हो जाता है। लेकिन जब तक ये रीठे का पानी मत ना लगाओ ना लगाओ, तब तक इसका कवर सही नहीं होता है। ये सही रसगुल्ले नहीं पकते हैं जब तक रीठे का पानी न लगाओ। जो आदमी दिखा देता है, वो गलत दिखाता है। जी जो भी नास्टिक में या या कुकर में हो सकता है, कुकर में भाप की वजह से पक जाते हैं, लेकिन Nonstick Pan में जो जब तक रीठे ना लगाओ या कि न लगाओ, ये कवर जब तक नहीं होते हैं, तब तक सही नहीं पकते हैं। तो इसलिए हम लोग रीठे लगाते हैं, ये हलवाई वाला काम है, इसमें हम रीठे लगाते हैं। और ये देखो झाग हमारा जो है कढ़ाई में बिल्कुल ऊपर तक चढ़ गया है। अब हमारे जो रसगुल्ले छोटे हैं बिल्कुल कवर हो गए हैं। तो इसको पकते हुए हमें, पकते हुए हमें दस बारह मिनट हो गए हैं। रसगुल्ले पकते हुए दस बारह मिनट हो गए, मतलब आधे से ज़्यादा ये पक चुके हैं। अब इसमें हम पानी लगाना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि रसगुल्ले हमारे पक जाते हैं, इनको पानी की चाहत होती है। ये जब जितना ये पतला करेंगे, जो हमारे अंदर पक जाते हैं, उसमें पतले चाशनी बढ़ना शुरू हो जाती है। जब हम पानी लगाते हैं तो हम इसमें थोड़ी चाशनी पतली हो जाती है, इसलिए रसगुल्ले की जो जालियाँ हैं उसमें अंदर तक अंदर तक पतली होने के कारण ये अंदर तक रसगुल्ले में अब्जॉर्ब हो जाती है। जिस जैसे जैसे हम पानी लगाएंगे, ये पकी तो होती है, लेकिन इसमें जो पतला नहीं होता है, चाशनी गाढ़ी हो जाती है, इसलिए ये अंदर तक अब्जॉर्ब नहीं होती है। अब जितना ही हम पानी लगाते जाएंगे, अंदर तक के रसगुल्ले ये भरते जाएंगे और आधे से ज़्यादा ये डूब जाते हैं। अगर हम डोरी में ले लें तो अपने ये जो बर्तन लिए हैं हमने, डोरी इसको कहते हैं, कटु अपने करछी वाला, तो इसमें अगर हम ले के दिखाएं आपको तो आधे से ज़्यादा डूब जाते हैं। जितना ही पानी इसके पतली चाशनी इसके अंदर बढ़ेगा, उतना ही ये थोड़ा सा डूबते रहते हैं, डूबना शुरू हो जाते हैं, आधे से ज़्यादा डूब जाते हैं। तो ये हम पानी लगा लगा के इसको मतलब हम उतना पानी लगा जाते हैं जिससे आधा से ज़्यादा डूब जाए। ये देख लो, हमारे रसगुल्ले जो है पक चुके हैं। इसमें हमने पानी लगा लगा के और दस मिनट के बाद पानी लगाना शुरू करना पड़ता है कि दस मिनट में रसगुल्ले हमारे पक जाते हैं। देख लो कितना कंप्लीट हमारे रसगुल्ले जो है बन चुके हैं। ये रसगुल्ले हमारे बन चुके हैं और उसके बाद में ये बिल्कुल ये देखो कंप्लीट हो चुके हैं। अब इसको हम जो हिलाते रहेंगे थोड़ी देर तक और अब बिल्कुल ये हमारे रसगुल्ले कंप्लीट हो चुके हैं। और ये हमारे डोरी में देखो कितना बढ़िया लग रहे हैं, कितने सफ़ेद रंग के रसगुल्ले हमारे रसभरी बने हैं। अब इसको हम पतीले में निकाल देते हैं कढ़ाई से। ये हमारा पतीला है, इसमें हम निकाल देते हैं सारा। तो यह हमने रसगुल्ले सारा निकाल दिया है, छोटे रसभरी हमारे जो है बनके तैयार हो गए। इसको रसभरी कहते भी हैं। तो हमारी ये बिल्कुल कंप्लीट हो गए तैयार। आपको, आप भी अपने घर में बना सकते हो। ये हमारा छोटे रसगुल्ले कंप्लीट है। इसको रसभरी भी कहते हैं, रसभरी भी कहो। ये रसभरी हमारा बिल्कुल तैयार है, आप भी अपने घर में बना सकते हो।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.